हेलो दोस्तों मैं रूपे सिंग यूनीक क्लासिस में आप सभी का स्वागत करता हूँ तो देखे फ्रेंट्स आज आप सभी लोगों के लिए बहुत ही जबरदस्त और महत्पूर्ण से सन लेकियां फ्रेंट्स वो भी किसका है क्लाक कलाक में यानि कलाक यानि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं घडी और घडी में पढ़ने वाले हैं फ्रेंट्स एंगल एंगल वाले कुशन आपको देखे फ्रेंट्स हर एक एकजाम में यहां से एक कुशन जरूर देखने को मिलता है और आपको सिसन को मिस नहीं करना friends, आज मैं बेहतरीन तरीका बताने वाला हूँ कि आप within second में angle कैसे निकालेंगे, जो बच्चे नए हैं मैं उनको बता दूँ कि मैं हमेशा एक ही type की सवाल और उसमें जितने variety के सवाल बनते हैं उसको मैं सांदार और जबरदस तरीके से कराता हूँ, friends, जैसा कि आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे तो आपको देखे friends, चैनल से जरूर जुड़ना है, काफी यहाँ पर आपको help मिलने वाली है, और friends, अगर आप comment box में comment करके बताते हैं किस topic में आपको doubt है तो मैं उस पर भी सांदार तरीके से वीडियो बनाता हूँ, तो चलिए friends, सबसे पहले हम आपको हमेशा की तरह concept सिखाएंगे, concept सिखाने के बाद question आप within second में खुद ही बना ले जाएंगे, तो देखे friends, अगर हम घड़ी की बात करते हैं, तो आप लोगों यानि तीन सुई अलगी होती हैं, इन तीनों की, देखे friends, कुछ न कुछ स्पीड होती होगी, तो आप लोगो कहेंगे हाँ बिल्कुल सर, तो चलिए सबसे पहले इनकी स्पीड तीनों की निकालते हैं, तो देखे friends, सबसे पहले हम बात करते हैं, किसकी सबसे पहले हम बात करेंगे हावर हैंड की, किसकी बात करेंगे हावर हैंड की, यानि घंटे वाली सुई की बात हम लोग यहाँ पर करेंगे तो देखे friends, घंटे वाली सुई अगर मैं आप से बात करता हूँ कि जो है 12 घंटे में कितना degree move करेगी अगर मैं कहूं कि एक चेक कर घंटे वाली सुई को लगाना है तो कितने समय लगेंगे तो आप सभी लोग कहेंगे सर 12 घंटे यानि घंटे वाली सुई यहां से चलना सुरू करेगी यहां से फिर यहां पर पहुँचेगी तो एक घंटे में अगर मैं आप से पूँचो कितना जाएगी तो आप लोग कहेंगे सर 12 घंटे का मतलब होता है 60 मिनट 60 मिनट में 30 डिगरी जाएगी तो एक मिनट में कितना जाएगी तो आप लोग कहेंगे 30 बटे 60 30 बटे 60 का मतलब कितना हो जाएगा 32,60 यानि half degree तो इसका मतब देखे फ्रेंट्स जो घंटे वाली सुई है जो इसकी speed हो जाएगी वो कितना हो जाएगी half degree per minute कितनी हो जाएगी half degree per minute इसको क्या हो जाएगा फ्रेंट्स इसकी speed हो जाएगी किसकी फ्रेंट्स आवर हैंड की इस बात का ध्यान देना हर एक concept अपने आप में important है concept clear रहेगा तभी आप question को कर पाएगे उसकी बात बात करते हैं minute hand की किसकी बात करते हैं यहाँ पे minute hand की अगर हम बात करते हैं minute hand वाली सुई एक complete check कर कितने समय में लगाएगी तो आप लोग कहेंगे सर एक घंटे एक घंटे में वनलब 60 minute यानि 60 minute में कितना चली जाती है तो आप लोग कहेंगे सर 360 degree जो है move कर जाती है तो अगर मैं आप से पूछ हूँ कि एक minute में कितना move कर जाएगी तो एक minute में कितना हो जाएगी 6 degree जाएगी किसकी बात करता हूँ यहाँ पर second hand की बात करता हूँ तो अगर मैं second hand की speed की बात करूँ तो देखे फेंट जो second hand है यह एक minute में ही कितना चली जाती है 360 degree एक complete check कर लगाने में अगर मैं कहूँ इस घड़ी के पूरा complete check कर लगाने में कितना समय लगेगा तो एक minute में पूरा जाती है 360 degree clear है तो यानि इसकी speed हो जाएगे फेंट 360 degree पर minute तो I hope कि देखें फेंट मनें minute में सारी speed बता दिया और हमने कहा कि घड़ी की जितनी भी सुईयां होती है इनका जो speed हो ता वो हमेसा constant होता है ये fix है फ्रेंट्स और ये तीनों concept आप पर clear होने चाहिए जैसा कि screen पर देख सकते हैं इसका screenshot ले लीजेगा चलिए हम आगे बढ़ेंगे अब ध्यान समझेगा कि question को आप लोग अब बिदिल second में करेंगे जैसे दिखे फ्रेंट्स ये वाला question आप से कह रहा है कि एक सची घडी है एक देखे फ्रेंट्स कह रहा है कि आप सबी लोगों से यहाँ पर घडी है जैसे ये बारह हो गया ये छे हो गया ये नव हो गया ये तीन हो गया clear है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, दस, ग्यारा, बारह देखे फ्रेंट्स घड़ी बनाने की जरूरत नहीं है, एक घड़ी सुबा 8 बजे दिखाती है, घड़ी में 2 पहर 2 बजे, अब देखे फ्रेंट्स 8 से आएंगे 2 बजे, घंटे की सुई कितना डिगरी घूमेगी, तो देखे फ्रेंट्स 8 से 2, 8 से 2 मतलब 8, 4, 12, 12 से 2 मतलब 2 इसका मतलब कितना मुझाएगा, टोटल 6 घंटे, अभी अभी हमने कहा कि घंटे वाली सुई, एक घंटे में 30 डिगरी जाती है, तो 6 घंटे में कितना जाएगी, 6, 13, 18 यानी 180 डिगरी मूग करेगी, यही इस कुश्चन का करेक्ट आंसर है, बहुत सारे कुश्चन पूछा से करिएगा, बहुत आसान है, धाई से पांच, धाई से पांच पहले समय निकालिएगा, एक मिनट में 6 डिगरी जाती है, मल्टिप्लाई कर देंगे, तो आसानी से अंसर आएगा, अब चलिए आगे बढ़ेंगे अगले कुश्चन की तरफ, अगले कुश्चन देखे फ्र सेकेंड की सुई, एक मिनट में कितना जाती है, 360, तो 400 डिगरी भूमने में कितना समय लगेगा, तो 400 डिगरी बटे 360 लगेगा, कि नहीं तो आप लोग कहेंगे, हाँ बिल्कुल सर, ये तो सेकेंड वाली सुई का समय आ गया, यानि 0 से 0 कैंसिल, 12 से काटेंगे, 12 याई 36, 12 24, 48, यानि 4 बटे 3 मिनट लग गया, सेकेंड वाली सुई को जो है 480 डिगरी भूमने में, किरा उतने समय में मिनट की सुई कितना डिगरी भूमेगी, तो मिनट की सुई 1 मिनट में 6 डिगरी जाती है, तो इंटू क्या कर देंगे, 6, 3 से काटेंगे, 3 दोनी 6, 4 दोनी कितना हो जाएगा, 8 डिगरी, 8 डिगरी इस कुश्चन का करेक्ट आंसर होगा, यानि D ही आप सन क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा, I hope कि आप लोग बाते समझ गए होगे, हम अगले कुश्चन की तरफ बढ़ेंगे, अगला कुश्चन आप सभी लोगों से क्या कह रहा है, अगला कुश्चन कह रहा है, अब ध्यान समझो, अब देखे फ्रेंट से अगर मैं घंटे की सुई की बात करूँ, वो कितना डिगरी मूब करेगी, 16 मिनट में, तो देखे फ्रेंट से अगर वोगों एक मिनट में वो कितना मूब करती है, हाफ डिगरी घंटे वाली सुई की बात करता हूँ, कर रहा हूँ, तो एक मिनट में वो हाफ डिगरी भूमती है, तो इसका मतलब 16 मिनट में कितना जाएगी, तो 16 मिनट में अगर हम आप से बात करते हैं, तो 16 मिनट में कितना हो जाएगी, कितना जाएगी, फ्रेंट से 16 मि यही तो है 16 का अधा कर देंगी, एक मिनट में half degree तो 16 मिनट में 8 degree, clear है, यह देखे फ्रंट्स ओररल निकाल सकते हैं, अब आप से कह रहा है कि मिनट की सुई 16 मिनट में कितना जाएगी, एक मिनट में 6 degree जाती है, तो 16 मिनट में मिनट वाली सुई 16 6 के 96 degree मूग करेगी, करेगी कि नहीं तो आप लोग कहेंगे, हाँ बिल्कुल सर, 96 से 8 घटा देंगे, तो 16 मिन से 8 गया 8, यानि कितना हो जाएगा, 88 degree क्या होगा, इस question का correct answer होगा, I hope कि फ्रंट्स आप लोग बाते समझ गए होंगे, अब इस चाइब के सवाल आएंगे, तो आसानी से कर लेंगे, अगल कि सुई 28 degree घूमती है, तो 28 degree घूमने में उसको समय कितना लगेगा, एक मिनट में half degree घूमती है, तो 28 मिनट में घूमने के लिए उसको फ्रंट्स कितना चाहिए, 28 दूना, 56 मिनट चाहिए, कितना चाहिए, 56 मिनट, अब 56 मिनट इसको लगे, तो अब देखे फ्रंट्स इसक लाइन 3, 6, 5, 6, 30, 33 यानि 336 degree घूमेगी ऐसा कौन सा आपसन है भी वाला ही आपसन इस question का correct answer होगा तो देखे friends आप within second में कर रहे हैं कि नहीं अगर आपका concept clear है तो ऐसे सवाल आप within second में कर लेंगे जैसा कि ये भी बड़ा ही बहतरीन और सांदार सवाल है कि जितने समय में second की सुई केरा 4960 degree घूमती है केरा उतने समय में घंटे की सुई कितना degree घूमेगी तो अब देखे friends 4960 है clear है second की सुई लेकिन एक मिनट में कितना जाती है 360 यही है तो मैं मिनट में निकाल दे रहा हूँ क्योंकि आपको पता है कि एक घंटे में जो है एक मिनट में घंटे की सुई half degree मूब करती है तो सबसे पहले मिनट निकालना है तो देखे 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा 36 से काटेंगे 36 सकन्नम 36 36 सकन्नम 36 यानि समय कितना लग गया यहाँ पे आप सभी लोगों का आप लोगों को कितना समय लग गया यहाँ से 11 मिनट यही तो है यानि 11 मिनट यहाँ पे समय लग गया है अब देखे half into कितना कर देंगे अब यहाँ पे देखे friends half degree जाती है I hope कि friends बाते समझ गए होंगे, यहाँ पे 11 मिनिट लगा, half into 11 कर देंगे, 5.5 degrees question का correct answer होगा, clear है? I hope कि friends बाते समझ गए होंगे, अब इस type का सवाल आएगा, तो कर लेंगे. अब देखे friends यहाँ थोड़ा सा type को मैंने change किया है, कह रहा है, जब समय 4.20 हो रहा हो, तो मिनट वा घंटे की सुई के मत दे, कोण कितना होगा? अब देखे friends इस question को करने के दो तरीके हैं, ध्यान से समझिएगा, एक तो तरीका जो मैंने भी concept बताया, एक दूसरा भी तरीका बताऊंगा, जिससे आप उसको तरीके से भी question को कर सकते हैं, घंटे वाली सुई, एक घंटे में 30 degree जाती है, तो 4.20, यानि कितना हो जाएगा 120, अब देखे friends इस जब 20 मिनट और हुए होंगे, तो कहीं न कहीं घंटे वाली half degree और भूमी होगी, तो 20 का आधा कर देंगे, क्या कर देंगे friends, 20 का half और मिनट वाली हमेशा half और कर देना है, कितना हो जाएगा, 10, 120 में 10 जोड देंगे, कितना हो जाएगा, 130 हो जाएगा, औ और मिनट वाली सुई, एक मिनट में 6 डिगरी जाती है, 20 चक का 120, दोनों के बीच का difference लेंगे, कितना हो जाएगा, 10 डिगरी, यानि 10 डिगरी आपसन में दिख रहा है, यह इस question का correct answer है, देखे friends, घड़ी में हमेशा 2 angle बनते हैं, इस बात का ध्यान देना, हो सकता है, गर कल को 10 डिगरी नहीं रहेगा, तो 360 से क्या करेंगे, 10 को सब्ट्रेक्ट कर देंगे, इस बात का ध्यान देना, यानि कितना हो जाएगा, 350 डिगरी कोश्चन का correct answer होगा, यह दोनों ही आपसन आपके exam में देख सकते हैं, तो फिर बोत हो जाएगा, इस बात का ध्यान देना, clear है एक आपको direct, देखे friends, result याद रखना है, angle निकालने का, आपको direct result याद रखना है, 60 H, differences क्या होता है, 11 M by 2, जहां H है घंटे वाली सुई, M है friends, minute वाली सुई, तो यानि इसका मतलब कितना कर देंगे, 60 into 4, differences कितना हो जाएगा, 11 into 20 by 2, तो देखे friends, 64 के 40, 240, 11, 22, 220, गटाएगे, 20 आएगा, 20 का आधा कर देंगे, तो भी कितना जाएगा, 10 degree, तो दोनों ही तरीका, best है friends, इस बात का ध्यान देना, उसमें concept clear होना चाहिए, इसमें direct आपको ये result याद करना पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखना, चली, आई होकी बाते समझ गए होंगे, अब इस टाइब का सवाल आएगा, तो कर लेंगे, देखे friends, ये भी सेम वही सवाल है, चली, direct result से ही रख देते हैं, 60 into each, यानि 60 गुडे, 6, differences, 11 into 30 by 2 हो जाएगा, तो देखे friends, 6 चंग 36, यानि कितना हो जाएगा, 360, ग्यारत याई 33, 330 बटे, 360 से 330 घटाएगे, कितना हो जाएग 30, 30 का आधा कर देंगे, कितना हो जाएगा, 15 डिगरी, यानि 15 डिगरी इस question का correct answer है, कल को 15 नहीं दिया रहेगे, तो front, 360 से 15 घटा लेना, ये भी बात आपको याद रखना है, क्योंकि हमने कहा है, घड़ी में हमीशा दो एंगल बनते हैं, इस बात का ध्यान देना, clear है, चल कितना हो जाएगा, 11 इंटू 15 बाई, 2 हो जाएगा, कि नहीं, तो आप लोग कहेंगे, हाँ, बिल्कुल सर, 6 पंचे 300 हो जाएगा, 11 गुड़े 15 कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, फ्रेंट्स, 15 दहम में 150, 15 जोड़ देंगे, 165, बटे कितना हो जाएगा, 2, एक बात तो कि फ्रेंट्स, इंटीजर नंबर नहीं आएगा, 10 में से 5 जाएगा, 5 यहीं हो गया, 9 में से 6 गया, 3, 2 में से 1 गया, 135 का आधा कर दो, कितनी बार चला जाएगा, 2, 6, 12, 2, 7, 14, यानि सर, 6, 5 डिगरीस कुश्चन का, करेक्ट आंसर होगा, यानि B आप्षन क्या हो जाएगा फ्रेंट्स, राइट अंसर होगा, I hope कि फ्रेंट्स बाते समझ गए होंगे, इस टाइप की सवाल आएगा, तो कर लेंगे, तो चलिए फ्रेंट्स, यह कुश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है, और इस कुश्चन का आंसर क्या होगा, आप लोग कमेंट बाक्स में कमे करके जरूर बताईए, और जो बच्चे नए है, चैनल से जरूर जुड़िये, फ्रेंट्स, आपको यहाँ पर काफी हिल्प मिलने वाली है, तो चलिए आज के लिए इतना ही, फ्रेंट्स, थैंक्यू, आल दी बेस्ट.